हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Study iq में और मैं अभिनव राज आपके लिए एक विशेष सीरीज लेकर आ गया हूं। इस सीरीज की खास बात यह रहने वाली है कि बिहार रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपको डेली बेसिस पर Study IQ state public service commission channel पर देखने को मिलेगा। एक खास टाइमिंग होगा और उस समय रोज आपके लिए नॉलेज के पैकेट्स आएंगे जिनका सीधा ताल्लुक रहने वाला है बिहार के साथ। रूटीन आपके साथ साझा कर दिया जाएगा और उसी के हिसाब से एक दिन इतिहास, एक दिन भूगोल, एक दिन मैप, एक दिन बिहार का जो भी Polity है वो सब कुछ हम चर्चा करेंगे और ये रेगुलर बेसिस पर चलते रहने वाली प्रक्रिया होगी। और अगर आप इस सोर्स को फॉलो करेंगे, लंबे समय तक फॉलो करेंगे, तो आपके पास एक अच्छा खासा इंफॉर्मेशन गैदर हो जाएगा। साथ ही साथ आप कॉन्फिडेंट महसूस करेंगे और क्या कुछ एग्जाम के लिए रेलेवेंट है। अगर हम प्रारंभिक परीक्षा के बारे में सोचें तो हमारे पास क्या कुछ इंफॉर्मेशन होना चाहिए, मुख्य परीक्षा के लिए किन बातों पर ज़्यादा जोर देना होता है, किन चीज़ों को छोड़ना होता है, क्योंकि इस परीक्षा की खूबसूरती यही है कि यहाँ स्मार्ट वर्क का जरूरत होता है। यहाँ पर सब कुछ नहीं पढ़ना है, ज़्यादा जरूरी है कि क्या नहीं पढ़ना है, किस चीज़ को छांट देना है, इस पर आपका विशेष जोर होना चाहिए। इस बात पर तवज्जो देने की जरूरत है। वही काम हम इस सीरीज में करने वाले हैं। रेगुलर बेसिस पर हम आपको जागरूक करते रहेंगे और ये सीरीज जो है लगातार चलती रहेगी और इसमें नए नए इंफॉर्मेशंस आपके लिए आते रहेंगे। और ये खास पेशकश जो है, ये Study iq जो पब्लिक सर्विस कमीशन के लिए स्पेशल चैनल बनाया गया है, जहां राज्यों को टारगेट किया जा रहा है, वहां पर आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आज हम शुरू करते हैं बिहार के इतिहास से। बिहार का इतिहास बेहद अपने आप में खास है और जब भारत के इतिहास की बात करते हैं तो उसकी शुरुआत होती है बिहार के इतिहास से, जो मगध का पूरा साम्राज्य है। और बिहार को इग्नोर करते हुए आप भारत के इतिहास को नहीं पढ़ सकते हैं, नहीं समझ सकते हैं और उसमें आपका कोई लिंक नहीं बनेगा, कनेक्टिंग the dot वाला काम हो ही नहीं सकता है। BPSC के प्रारंभिक परीक्षा में या मुख्य परीक्षा में या फिर इंटरव्यू में History जो है वो एक इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है, उससे कई तरीके के सवाल बनते हैं। और इस सीरीज को चलाने के पीछे मेरा जो एक पर्सनल अपना फीलिंग है कि बिहार का जो एक प्राउड है उसको जागृत किया जाए और जो इतिहास जिसको हमें अच्छे से समझना चाहिए था उन चीज़ों को हम पीछे छोड़ आए हैं, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर एक बार हम गर्वान्वित महसूस करेंगे, 75 साल आज़ादी के पूरे हो गए हैं और हम आज़ादी के अमृत महोत्सव को मना रहे हैं। तो यहाँ पर तो आज़ादी के पहले के भारत की बात की जाती है और हम यहाँ पर जो भी वीर सपूत हैं और जो भी बिहार की भूमि से इत्तेफाक रखने वाले लीडर्स हैं, महिलाएं हैं, पुरुष हैं, छात्र नेता हैं, सबके ऊपर हम चर्चा करेंगे। लेकिन शुरुआत हम आज से नहीं कर रहे हैं, पौराणिक काल से कर रहे हैं। वहां से बिहार को समझेंगे कि बिहार का जिक्र कहां कहां मिलता है, सब कुछ समझेंगे। और यहां पर जो ये सीरीज है इसमें आपके पास इंफॉर्मेशन आएगा, कुछ नॉलेज आएगा और कुछ ऐसी बातें होंगी जो शायद आप कई बार नहीं जानते हैं, लेकिन वो परीक्षा के पर्पज से बहुत ज़्यादा रेलेवेंट नहीं हो, लेकिन हाँ आपके कॉन्फिडेंस को जगाने के लिए। और जब आप बिहार की पृष्ठभूमि में एक अधिकारी बनना चाहते हैं, जब आप इस फील्ड में उतरेंगे तो आपके पास कुछ खास बात हो कि ठीक है, अगर मेरी पोस्टिंग अगर हो जाती है चंपारण के क्षेत्र में तो चंपारण को मैं पहले से जान रहा हूं कि ठीक है चंपारण क्या है, कौन सी नदियां बहती हैं, कौन सा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, यहाँ का इतिहास क्या है। उस स्तर पर जाकर भी हम चीज़ों को देखने वाले हैं ताकि आपका जो है ना एक होलिस्टिक डेवलपमेंट हो सके इस एग्जाम के तैयारी के दरमियान ही। ठीक है, बहुत बातें हो गई, अब चलिए शुरू करते हैं। तो हम यहाँ पर एंशिएंट History of Bihar को शुरू कर रहे हैं। अतीत को समझना बहुत जरूरी है, तभी हम समझ पाएंगे कि हमारा वर्तमान कैसे मजबूत होने वाला है। तो देखिए जो बिहार है और इसका रेफरेंस कहाँ मिलता है, ठीक है, वैसे तो बिहार किसी परिचय का मोहताज नहीं है, लेकिन ये बात हमेशा आ ही जाती है कि सबसे पहला जिक्र कहाँ मिलता है बिहार का, कि यहाँ पर कितने पहले ह्यूमन सेटलमेंट्स थे, लोग कितना पहले वास करते थे, वैदिक काल या उससे पहले लोग यहाँ रहते थे क्या। कई तरीके के सवाल जो है मन में आते थे या आने चाहिए। और केवल अगर इंडस वैली सिविलाइजेशन को छोड़ दिया जाए तो उसके बाद हर एक सभ्यता और हर एक राजवंश का इत्तेफाक हमारी इस पावन धरती से रहा है, बिहार की धरती से रहा ही है। तो बिहार के प्राचीन इतिहास का संदर्भ जो है तो ये हम कहाँ देखते हैं, ये पूर्व का इतिहास है। तो जो वैदिक एज है, अगर ये कई बार सवाल पूछ लिया जाता है कि वैदिक एज कब से माना जाता है कब तक, तो 1500 साल पहले से लेके 1000 साल यानी बिफोर क्राइस्ट की बात की रही है, की जा रही है, ईसा पूर्व 1500 साल से लेके ईसा पूर्व 1000 साल यानी कि करीब 500 वर्षों का ये जो काल है इसको हम कहते हैं कि ये वैदिक काल है। और जो वैदिक काल का सीधा मतलब होता है कि ऋग वैदिक या अर्ली वैदिक पीरियड की बात की जा रही है।
अब आता है लेटर वैदिक पीरियड। तो ये लेटर वैदिक पीरियड जो है वो कब से कब तक है? ये है 1000 बीसी से लेके 600 बीसी तक। यानी ओवरऑल अगर वैदिक एरा की बात करें तो आपके दिमाग में रहना चाहिए कि ये करीब 900 वर्षों का इतिहास है। इसको दो हिस्सों में बांट के देखते हैं। जो पुराना वाला था वो 1500 बिफोर क्राइस्ट से लेके 1000 बिफोर क्राइस्ट तक, और जो लेटर है जो बाद में आया, ठीक है, बाद में जो वैदिक युग है वो कब से कब तक है? तो वो है 1000 बीसी से लेके 600 बीसी तक। तो इससे बिहार का इत्तेफाक है, कनेक्शन है जी बिल्कुल है। और एक वर्ड जानते हैं जब हम समझते हैं, जैसे कि यहां हमने कहा कि History की शुरुआत कर रहे हैं, इतिहास। तो इतिहास का मतलब है जहां से हमारे पास रिटन अकाउंट्स हैं या कुछ भी ऐसा है जो कि डॉक्यूमेंटेड है, लिखा हुआ है, जिससे हम डायरेक्टली चीजों को ग्रैप्स कर पाते हैं। जैसे जब ऋग्वेद लिखा गया या यजुर्वेद लिखा गया, सामवेद लिखा गया, अथर्ववेद लिखा गया, पुराण लिखे गए या फिर स्मृति लिखी गई, तो उस समय का जो भी परिदृश्य है वो हमारे सामने नजर आता है कि उस समय लोग क्या पहनते थे, क्या खाते थे, आने जाने के लिए क्या प्रयोग करते थे, व्यापार होता था कि नहीं होता था, सब कुछ। लेकिन उसके पहले का अगर इंफॉर्मेशन हमें चाहिए तो वो हमें डॉक्यूमेंटेड नहीं मिलता है, लिखित रूप में नहीं मिलता है। यही अंतर है। तो एक काल है जिसको कहते हैं हिस्टोरिकल पीरियड, यानी ऐतिहासिक काल है, और उससे पहले का अगर कुछ एविडेंस मिलता है कि कहीं पर बर्तन मिल गए टूटे फूटे से, कहीं पर कोई चित्रकारी मिल गई, लेकिन उसके बारे में कुछ लिखा हुआ इंफॉर्मेशन नहीं है, तो उसको कहते हैं हम कि वो प्री हिस्टोरिक है, यानी पूरा इतिहास है, पूर्व की बात हो रही है और यहां पर कोई भी रिटन सोर्स नहीं है। और इस काल को हम तीन हिस्सों में बांट के देखते हैं। मोटे तौर पर हम प्री हिस्टोरिक एज को स्टोन एज के रूप में, पाषाण युग के रूप में जानते हैं। ठीक है, तो इतिहास और पूरा इतिहास में अंतर आप समझ गए। जो प्री हिस्टोरिक पीरियड है इसको हम तीन हिस्सों में बांट के देखते हैं। किस तरीके से जानते हैं, तो एक को कहते हैं पेलियोलिथिक एज, एक को कहते हैं मेसोलिथिक और एक को नियो। देखिए पेलियो यानी सबसे पुराना होता है, बहुत ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, चीजों को तोड़ मोड़ के ऐसे समझ लेना है कि भूले ही नहीं और आप दावा कर सके कि मैं पढ़ लिया हूं, कोई भूल के दिखा दे, इस तरीके से, है ना।
तो ये जो पूरा पाषाण युग है ये पांच लाख ईसा पूर्व से लेके अस्सी हजार ईसा पूर्व तक, उस समय जो भी व्यक्ति थे, मनुष्य थे, वो इस रूप में रहते थे, लेकिन उनका जीवन इस तरीके से सेटल्ड नहीं था, वो एक जगह नहीं रहते थे, वो आदिम मानव थे। इसके बाद का जो वक्त है यानी अस्सी हजार बीसी से लेके चालीस हजार बीसी, तो ये मध्यकाल है, इसको कहते हैं मध्य पाषाण युग, इसको मेजोलिथिक एज कहते हैं। और इसके बाद का जो वक्त है यानी चालीस हजार बिफोर क्राइस्ट से लेके ढाई हजार बिफोर क्राइस्ट तक, तो इसको कहते हैं नौ पाषाण युग, नियोलिथिक। ठीक है, तो इन चीजों में कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। ढाई हजार बिफोर क्राइस्ट जो है वो समय आप समझ सकते हैं कि जब महात्मा बुद्ध और भगवान महावीर जो हैं जब इस धरती पर आए थे, वो वक्त है। उससे पहले का जो भी वक्त है उसके कोई डॉक्यूमेंटेशंस नहीं है, उसको हम स्टोन एज कह रहे हैं। तो क्या उस समय बिहार में कुछ सोर्सेज मिले हैं, कुछ एविडेंसेज मिले हैं, कुछ साक्ष्य मिले हैं कि यहां पर लोग रहते थे, वास करते थे? यह जानना बहुत जरूरी है। तो हाँ, यहां पर ऐसा कोई बाइफर्केशन नहीं है कि ठीक है सबसे पुराने काल में, मध्यकाल में या नौपाषाण युग में मनुष्य रहते थे, लेकिन ये जान लीजिए कि जो पेलियोलिथिक एज है उसका हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है। बिहार में ऐसा कुछ भी नहीं है कि पूरा पाषाण काल में यहां लोग वास कर रहे थे, ये बात एकदम तय है। अभी तक इस तरीके का कोई हमें साक्ष्य नहीं मिलता है। तो एक नंबर का सवाल तो यही बन गया, तैयार हो गए आप कि ठीक है ऐसा कोई एविडेंस नहीं है बिहार में, बात तय। अब हम करते हैं बात मध्य पाषाण युग की, मेजोलिथिक। तो उस समय लोग जो है थोड़ा-थोड़ा हैबिटेशन बनाने लगे थे, वो इस तरीके से एक स्थिर जीवन चाह रहे थे और स्थिरता खोज रहे थे, तटस्थता खोज रहे थे जीवन में। और इसके साक्ष्य बिहार में मिलते हैं। बिहार में कहाँ मिलते हैं? तो मुंगेर में मिलते हैं। जब हम मैप देखेंगे तो वहां मुंगेर को देखेंगे। वैसे मोटे तौर पर आप समझ लीजिए कि जो गंगा नदी है उससे जो दक्षिण का इलाका है वहां पर मुंगेर आपको नजर आएगा। संस्कृत में इस क्षेत्र को मुगदलपुरम भी कहते हैं। और जब आप सिराजुद्दौला के समय का इतिहास पढ़ते हैं तो मुंगेर जो है फिर से इतिहास में आता है। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की जब बात भारत में की जाती है, ट्रेड यूनियन की बात करते हैं, तो मुंगेर जमालपुर को आप नहीं इग्नोर कर सकते हैं। तो मुंगेर यहां पर आपको देखने को मिलता है, ये ध्यान में रहे। तो जो भी प्री हिस्टोरिक पीरियड है उसमें पेलियोलिथिक का कोई एविडेंस नहीं है बिहार में, ठीक। मेजोलिथिक का एविडेंस है, बिल्कुल है, कहां पर? तो बिहार के मुंगेर में।
अब हम आगे बढ़ते हैं। तो जो हिस्ट्री है बिहार का वो बहुत वेरिड है और यहाँ पर हम अलग-अलग रीजन्स को बांट के देखेंगे। तो यहाँ पर जब हम मगध का क्षेत्र कहें, मिथिला का क्षेत्र कहें और अंग का क्षेत्र कहें, तो इन क्षेत्रों का इत्तेफाक बिहार से रहा है। और ये तब की बात करते हैं जब बात करते हैं जनपद की, ठीक है, सीधी बात है। तो जनपद वगैरह का कंसेप्ट कब था? जब महात्मा बुद्ध और भगवान महावीर जब इस धरती पर आए थे, यानी आज से करीब ढाई हजार साल पहले। ओके, तो उस समय को आपको समझने की जरूरत है। और उस समय दो इंपॉर्टेंट रिलीजन्स जो हैं वो फ्लरिश हुए, बुद्धिज्म और जैनिज्म। बिहार की ही धरती से इन दोनों रिलीजन्स का इत्तेफाक है और ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी बात है कि जो भी मेजर रिलीजन्स हैं जिन्होंने शांति का पाठ पढ़ाया, सत्य और अहिंसा के मार्ग पर दुनिया को अग्रसर कराया, उनका रूट्स जो है वो बिहार से है। तो ये सब कुछ है बिहार के बारे में। हम आगे और इंफॉर्मेशन देखेंगे, लेकिन एक बार पहले बात कर लेते हैं बिहार शब्द की उत्पत्ति को लेकर, ठीक है, कि जो ये वर्ड है बिहार, ये बना कैसे है। कई लोगों को कंफ्यूजन हो सकता है, जो लोग दिल्ली में रहते हैं, कई सारी इलाक, कई सारी ऐसी बस्तियां हैं जिनके नाम में बिहार नजर आता है कि ये मयूर बिहार है, तो ये आनंद बिहार है और न जाने क्या क्या। लेकिन ये बिहार जो है, ये वर्ड आया कहां से है? तो इस वर्ड का जो स्रोत है वो है Vihar, V I H A R A, Vihar. Vihar क्या था? जो भी बौद्ध बुद्धिस्ट मॉन्क्स थे उनके रहने का जो स्थान था उसको बौद्धिक काल में बौद्धिक भिक्षुओं के रहने के निवास स्थान को विहार कहते थे। और चूंकि सबसे ज्यादा बौद्धिस्ट मॉन्क जो हैं इसी धरती पर रहते थे, ठीक है, तो ये उस अस्मिता को भी एक बार जगाने की ज़रूरत है। और इस क्षेत्र की ये बहुत बड़ी रेलेवेंस है। यहाँ पर शांति प्रिय बौद्ध भिक्षु रहते थे, उनकी बहुत अधिकता थी यहाँ पर, बहुत सारे ऐसे बौद्ध विहार थे। तो मुस्लिम काल में इस जगह को ही विहार कह दिया गया, यानी बिहार जो आज का शब्द है वो भ्रंशित रूप है विहार का, समझ गए। तो बारहवीं सदी, अब बारहवीं सदी की जब बात की जा रही है तो थोड़ा सा आप अपना जो हिस्ट्री वाला टाइम फ्रेम है उसको भी देखते रहिए साथ साथ में, उसको भी समझने की जरूरत है। तो वो वाला जो टाइम फ्रेम है, अब आप समझ रहे हैं कि यहां पर मुस्लिम इन्वेडर्स आ चुके हैं, खिलजी डायनेस्टी वगैरह आपके दिमाग में आ रहा होगा, तुगलक आ रहा होगा, इससे पहले क्या है कि अलाउद्दीन खिलजी है, वो सब कुछ पृथ्वीराज चौहान का एरा समाप्त हो चुका है, यहाँ मुस्लिम इन्वेडर्स आ चुके हैं और यहाँ पर बिहार तक वो पहुंच रहे हैं।
तो जब वो यहां पर पहुंचते हैं इस धरती को, तो वो बिहार के रूप में इसे मार्क करते हैं या एड्रेस करते हैं। भ्रंशित रूप है बिहार का, ठीक है। और बहुत सारे स्रोत हैं बिहार को समझने के लिए, ठीक है। अब हम हर जगह तो ये ही स्पेलिंग यूज करते हैं, विहारा लिखते नहीं हैं, विहार बोलते नहीं हैं, लेकिन ऐसे कई सारे स्रोत हैं अगर हम एंशिएंट हिस्ट्री को समझना चाहें, क्योंकि बाद में तो हमारे पास बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशंस हैं। तो यहां पर हमारे पास कुछ पुरातत्विक स्रोत हैं, आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज हैं, जैसे उस समय के बर्तन हो गए, उस समय के अगर कुछ अवशेष बचे हुए, या फिर केव ड्वेलिंग्स वगैरह का अगर कुछ पता चलता है, लोग गुफाओं में अगर वास करते थे, ये सब हड्डियां हो गई। कार्बन डेटिंग से पता चला कि हड्डियां कितनी पुरानी हैं। बाद में लिटरेरी सोर्स जब लोग लिखने पढ़ने लगे तो उस समय के साहित्यिक स्रोत हो गए, और जो भी विदेशी व्यक्ति आए यहाँ पर घूमने के लिए, उन्होंने इस धरती के बारे में लिखा है, तो उनका जो यात्रा वृत्तांत है, ट्रैवल अकाउंट जिसको कहते हैं, जैसे कि मेगास्थनीज ने लिख दिया इंडिका, और वो पूरा उस समय के बारे में बताता है, इस क्षेत्र के बारे में बताता है, तो इससे भी हमें बहुत कुछ पता चलता है। तो ये सब कुछ जो है आपको कनेक्ट करते रहना है। तो यहां पर हम सबसे पहले जो बात कर रहे थे वापस हम वहीं आ जा रहे हैं आपको लेकर। यहां जो शुरुआत में बात किए थे कि पेलियोलिथिक एज का कोई साक्ष्य नहीं है, मेजोलिथिक जो है उसका हैबिटेशन हमें मुंगेर में देखने को मिलता है, और जो अर्लीस्ट प्रूफ है ह्यूमन एक्टिविटी का बिहार में वो कहां मिलता है, तो वो कब का है, तो मेजोलिथिक हैबिटेट्स का है जो कि मुंगेर के क्षेत्र में है, ठीक है। और एक बात याद रखिएगा कि नालंदा का क्षेत्र सारण, यानी सारण डिस्ट्रिक्ट है जिसका हेडक्वार्टर जो है वो छपरा है। मुंगेर और वैशाली ये कुछ इंपॉर्टेंट प्री हिस्टोरिक साइट्स हैं बिहार में, इसको आपको याद रखना है। यानी प्री हिस्टोरिक का मतलब फिर से मैं दोहरा दूं कि उस समय के कोई रिटन एविडेंस नहीं है। तो चलिए इन चार डिस्ट्रिक्ट्स को अगर आपको एक बार मैप पर देखना हो तो इसको देख लीजिए। तो देखिए ये सारण डिस्ट्रिक्ट लिखा हुआ है, ये सारण यानी गंगा नदी यहां से इस तरीके से बहती है, तो ये नॉर्थ में पड़ता है गंगा नदी के, ठीक है। तो सारण हो गया, इसके जस्ट बगल में ये वैशाली जिसका हेडक्वार्टर जो है वो है हाजीपुर, और ये क्षेत्र केला के लिए जाना जाता है। इसी तरीके से यहां पर आप देख पा रहे हैं ये मुंगेर का क्षेत्र है और ये गंगा नदी के साउथ में पड़ता है, ठीक है। तो ये मुंगेर हो गया, और यहां पर एक जगह का जिक्र था वो है नालंदा। तो नालंदा का तो अपना एक बहुत गजब का इतिहास है, इसको तो अलग से पढ़ने में बहुत वक्त लगने वाला है। तो ये नालंदा का क्षेत्र हो गया है ना। तो ये सब कुछ है, आपको देखते रहना है। और इन चार जगहों पर आपको कई सारे प्री हिस्टोरिक फेजेस का पता चलता है, लोगों के एक्टिविटी का पता चलता है। तो ये कुछ ऐसे साक्ष्य हैं जिसे पता चलता है कि ठीक है यहां पर लोग वास करते थे। जैसे सारण का जो चिरांद का क्षेत्र है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
इसी तरीके से वैशाली में चेचर नामक जगह है। ये सब कुछ जो है थोड़ा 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 इंफॉर्मेशन जो है आप नोट डाउन करते जाइए। अगर हो सके तो ब्लैंक मैप डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर चीज़ों को नोट डाउन करते जाइए। जो भी आपके बुक्स हैं, जो रेफरेंस हैं, उनका मदद लीजिए और अपना नोट्स बनाते जाइए, है ना। अपना नोट्स होना तो पढ़ने का मज़ा ही कुछ और हो, और इन आवर में रिवाइज करने में बहुत मज़ा आता है। और ये रेडीमेड नोट्स वो काम नहीं कर पाते हैं, सीधी सी बात है। तो देखिए ये सब कुछ हो गया। पाषाण काल की हम बात कर रहे थे, वो वक्त बीत जाता है। अब हम आते हैं मौर्य काल में। तो मौर्य काल के बारे में हमें बहुत कुछ पढ़ना है, लेकिन क्या उस समय के कुछ साक्ष्य हैं हमारे पास, आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज हैं? सवाल करिए आप अपने आप से। हैं, बिल्कुल हैं। क्या है? तो 80 पिलर का एक हॉल हुआ करता था। हो सकता है वो कॉन्फ्रेंस हॉल हुआ करता होगा। और वो कहां पर था? तो पटना, पटना का जो कुम्हरार का इलाका है, कुम्हरार, यानी कि अगर जब आप पटना से हाजीपुर को जाना चाहते हैं तो जो एरिया है, जब आप गांधी सेतु को क्रॉस करने वाले होते हैं तो वही करीब इलाका जो है वो कुम्हरार का क्षेत्र है। अगर आप नहीं घूमे हैं तो इस क्षेत्र को जरूर जाके देखिए। तो यहां पर आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स नजर आते हैं मौर्यन पीरियड के। अब ये डायरेक्टली सवाल बन सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि मौर्यन टाइम्स के आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स आपको बिहार में कहां नजर आते हैं? तो बहुत जगह नजर आते हैं, लेकिन अगर ये सवाल पूछ दिया जाए कि पटना में कहां नजर आता है तो कुम्हरार इंपॉर्टेंट हो जाता है। या ये भी कोई पूछ सकता है कि क्या पटना में नजर आते हैं, तो कहिएगा हाँ बिल्कुल आते हैं, इस तरीके से, ठीक है। और मौर्यन पीरियड कब से कब कहा जाएगा? तो 311 बीसी से लेके 185 बीसी तक, यानी इसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई थी, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में आज बताइए, है ना। और हर एक जो ये पिलर है, 80 पिलर का हॉल है, तो हर एक जो पिलर है वो किस चीज से बना हुआ था? तो बलुआ पत्थर से बना हुआ था, सैंड स्टोन से बना हुआ था। और ये सैंड स्टोन कहां से लाया गया था? तो चुनार। ये चुनार क्षेत्र कहां पर है? तो ये चुनार जो है ये उत्तर प्रदेश में पड़ता है, विंध्य का वो हिस्सा है, बलुआ पत्थर पाया जाता है। अभी भी वो मूर्ति कला के लिए बहुत फेमस क्षेत्र है। और चुनार के क्षेत्र से वो स्टोन लाया गया, रॉक लाया गया, उससे 80 पिलर का हॉल बनाया गया, काफी भव्य हुआ करता था वो। और ये जो पिलर्स हैं इनके ऊपर लकड़ी का एक छत हुआ करता था, लेकिन वो जो छत है वो वुडन था और समय के साथ वो सड़ गल के नष्ट हो गया, तो उसके एविडेंस हमें नहीं मिलते हैं, समझ गए। तो केवल पिलर नजर आता है, छत हमारे पास नहीं है। माना जाता है कि वो चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम का था, यानी अशोका से पहले की बात की जा रही है, ठीक है। अब अशोकन पिलर्स जो हैं ये तो विश्व में हर जगह विख्यात हैं।
वर्ल्ड फेमस हैं। और तो सबसे पहले अगर किसी ने डेसिफर किया तो जेम्स प्रिंसेप साहब ने डिसिफर किया था। यह भी एक नंबर का सवाल है, नोट डाउन कर लीजिए, पूछ लिया जाता है कि जो कुछ भी अशोकन इंस्क्रिप्शंस थे जो लिखे गए पिलर पर किसने पढ़ा था, ठीक है, या वो किस काल के थे, सब कुछ पता चला जेम्स प्रिंसेप के बाद। तो ये जो अशोकन पिलर्स थे ये कहां कहां है बिहार में, ये इंपॉर्टेंट है। तो वैशाली डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, वैशाली में एक ब्लॉक है, वैशाली नाम से ही वो ब्लॉक है, वहां पर आप देख सकते हैं वो लायन पिलर है, ठीक है। ये थर्ड सेंचुरी बीसी का है और जब अशोक जो हैं वो कलिंगा पर विजय पा लेते हैं तो इस पिलर को उन्होंने इरेक्ट कराया था। इसके अलावे जो ईस्ट चंपारण यानी जो पूर्वी चंपारण है वहां पर लौरिया अरेराज जो जगह है वहां पर आपको अशोकन पिलर नजर आता है। और वेस्ट चंपारण में जगह है लौरिया नंदगढ़। अब बहुत सारे बच्चे जो हैं कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं, लौरिया दोनों में लगा हुआ है, अरेराज और नंदगढ़ में, तो आप कैसे याद करेंगे या कैसे कंफ्यूज नहीं होंगे? तो देखिए आप इस तरीके से मैप को देख सकते हैं, ये वेस्ट चंपारण है और ये है ईस्ट चंपारण, ठीक है। तो यहां पर लौरिया अरेराज जो है वो ईस्ट में है और लौरिया नंदगढ़ जो है वो वेस्ट में है। तो यहां पर ना आप कुछ नहीं करिए, आप ऐसे एन ना लिख दीजिए, ना याद नहीं रखना है ना, तो एन से हो गया नंदगढ़ और ए से हो गया अरेराज, तो पूरब में अरेराज हो गया और पश्चिम में नंदगढ़ हो गया। याद रखना ही नहीं है ना, तो ना लिख दीजिए एन ए ना, तो कभी कंफ्यूज नहीं होंगे, हो गया। और वेस्ट चंपारण में एक और पिलर है वो है रामपुरवा, ठीक है, ये रामपुरवा होना चाहिए, ये राइटिंग मिस्टेक है, रामपुरवा है ना। तो ये इंफॉर्मेशन जो है आपके काम की है, ये आप हमेशा याद रखेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये मौर्यन टाइम्स के एविडेंस से जो अभी आपके स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। जरा सोचिए, वो काल था, उस समय बिजली नहीं थी, किसी भी तरीके का मैकेनाइजेशन नहीं था, और उस समय इतने कुशल कारीगर थे ना, उस समय इतने बड़े बड़े जेसीबी मशीन थे और ना ही डंफर थे। ये किस तरीके से, ये सिंगल मोनोलिथ है, यानी इसमें ज्वाइंट नहीं है, सिंगल रॉक है, लाया गया होगा, काटा गया है, किस तरीके से पॉलिश मारा गया है, इस तरीके से इस पर नक्काशी की गई है, कितने लोग और क्या टेक्नोलॉजी लगा के इसको ऐसे खड़ा किया गया होगा। सोचिए जरा कितना महान रहा है ये बिहार का क्षेत्र और यहाँ के राजा। तो वो आप समझ गए आर्कियोलॉजिकल एविडेंस में मौर्यन टाइम्स बहुत इंपॉर्टेंट है और उस समय के बहुत सारे हमारे पास एविडेंसेज हैं। उस समय के तो डॉक्यूमेंटेशंस हैं, उससे पहले की अगर बात कर रहे थे तो डॉक्यूमेंटेशंस नहीं थे, कुछ आर्कियोलॉजिकल साइट्स थे। जैसे हम बात कर रहे थे सारण डिस्ट्रिक्ट की, सारण जिसका मुख्यालय छपरा है और वहां पर चिरांद नाम का जगह है जहां पर कि पहला नियोलिथिक साइट हमें नजर आता है, ठीक है। तो पूर्व पस, मतलब पाषाण काल में जो नौ पाषाण काल है उसका साक्ष्य हमें सारण के चिरंद नाम के जगह से मिलता है। और यहाँ पर लार्ज प्री हिस्टोरिक माउंड है जिसमें कि बहुत तरीके के आर्टिफैक्ट्स वगैरह मिले हैं, ठीक है, विभिन्न कलाकृतियां मिली हैं। और ये सब कुछ तो हो गया एक चैनल वे में तरीके से जो कि हम लगातार क्रोनोलॉजी में देख लिए। अब कुछ और भी फाइंडिंग्स थी कि जैसे कहा जाता है कि कुछ ऐसे साइट हैं जहां पर 88 कुषाण काल के सिक्के मिले हैं, कॉइन्स मिले हैं। तो कुषाण कब के हो गए? तो ईसा के बाद इनका वक्त रहा है, यानी 1078 एडी वगैरह जो है उस समय ये काफ़ी फेमस थे कुषाण, या उस समय का जो भी वक्त है, कहने का मतलब ईसा के बाद का जस्ट वो वक्त है, उस समय के 88 सिक्के, क्योंकि इनकी जो राजधानी है वो पाकिस्तान का जो क्षेत्र है और जो आज का कश्मीर का क्षेत्र है, उन जगहों पर इनके मेन टेरिटरीज थी। अब लेकिन उस समय के सिक्के बिहार में हमें मिले हैं, यानी अच्छा खासा ट्रेड एंड कॉमर्स तो जरूर ही रहा होगा। और इसी तरीके से मिट्टी और अभ्रक से बने हुए 25,000 बर्तन करीब मिले हैं बिहार में। इसमें ब्लैक और रेड वेयर पॉटरीज भी हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये पूछ लिया जाता है। एक्स यानी जो कुल्हाड़ी होती है, जो टांगी होता है, जो कि क्वार्टजाइट से बना हो या ग्रेनाइट से बना हो, ये सब या फिर जानवरों के हड्डियों वगैरह से बने हुए जो हैं वो हमें नज़र आते हैं और वो सब बिहार में मिले हैं। ये सारे जो है ना आप बिहार के म्यूजियम में देख सकते हैं, पटना में बहुत ही खूबसूरत सा म्यूजियम है, उसको आप देख सकते हैं। तो फिर हम आगे मिलेंगे और भी चीज़ों को डिस्कस करेंगे, बहुत कुछ है हमारे पास आपके साथ साझा करने के लिए, लेकिन इसी तरीके से डेली बेसिस पर हम मिलेंगे, चीज़ों को डिस्कस करेंगे। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि मेरा ये जो तरीका है, स्टाइल जो है आपके साथ इंटरेक्ट करने का, क्या ये आपको इंटरेस्टिंग लगा, या आप इसमें कुछ अगर चेंजेस चाहते हैं तो उसमें हम सुविधा अनुसार चेंजेस भी करेंगे आपके लिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching and all the best for your upcoming exams.